तुदेज माय टॉपिक इस फाइवर ओपिक्स वर सुस्वागत है अपका मेरे चैनल पर कि वुर्ओक्स यह तिकाया जा रहा है कि फाइबर प्लस ओप्टिक्स फाइबर मतलब कहां से होता है और ऑप्टिक्स का मतलब लाइट से इसके लाइट गाइड़ अप्टिकल फाइबर और यह इसकी कंस्ट्रक्शन है ऐसे ऐसे यह प्लेस करी जाती है और अब यहां दिखाया जारा कि इसके अंदर कोवर क्लाइडिंग सिलिकॉन कोटिंग बफर जैकेट और यह टोटल पूरा फाइबर स्टेंथ मेंबर इसकी पूरी कंस्ट्रक्शन दिखाए जारी कोवर जोता है इसका बिल्कुल इनर पार्ट होता है क्लैडिंग इसको प्रोटेक्शन प्रवाइड करवाता है और इसका मेंली जो सिंगल मोड फाइबर होती है उसका जो कोर होता है वो नाइन माइक्रो एम होता है और जो क्लैडिंग होती है बन टूंटीफाइव होती है माइक्रोम और जो कोर जो होता है पाइबर आप्टिक्स में वो इंटर्नल पार्ट होता है बिल्गुल इंटर्नल पार्ट वो कोर होता है वो सिलिका और कांच से मिलाकर बनाया जाता है और उसमें हीまり को ट्रांसफर करता जाता है और जो क्लैदिंग होती है वो only on kants की होती है जिससे टक्रा-टक्रा के जो light है उसको guide करजाता है और जिस भी इस्थान पर उसे पहुंचा मैं जाना होता इस वहाँ पे उसको guide करके भी पहुंचा आनडे स्वाइटbn करती है कि दोनों सो जो रिफ्रेक्टि बैशा होता है वह अलग बेक्स करता है यह गड़कि और टिप्राइब काALD मेरी धियुए इंसर और अदर बेव्वेश चॉल था जो यह वह ख़ड पाँ होता है उसका जो यह रचार नहीं होती बन पूटी मैक्वाइब जा रहा है यह इसका एक ट्राइंग थी यह फाइवर्स के कुछ स्ट्रेंड है ऐसे इसकी थोड़ी इसे केबलें दिखाई जा रही है कि ऐसे इसकी लुज टू वाली केबलें प्रोडक्ट किसी के दिखाई दारे हैं जैसे आप देख रह अपर का पार्ट जो है वो बिल्कुल थोड़ा इस से ज्यादा है तो यहीं कि इसकी कंस्ट्रक्शन है यह कुछ और फाइबर स्ट्रेंड है जो फाइबर है यह इसका जो बर्किंग प्रिंटिपल है यह है अपना टोटल इंटरना रिफ्लेक्शन जिस पर यह काम करती है त तो उसके बारे में भी हम कुछ बताएंगे इस वीडियो में पर अभी फिलाल इसकी कंस्ट्रक्शन है यह इसमें जो यूज होने वाली पैच कोड़्स और कनेक्टर्स हैं जिखाई जा रहे हैं इसमें अलग अलग टाइप की होती हैं जैसे कुछ दो फाइबर बारा फाइ प्रिक्स और इससे भी 288 तक यह जाती हैं इसी में हम आपको इंट्रस्टिंग बात पिताएंगे जो की जिनों ना इनकी इन्वेंशन करी हैं वह हैं डॉक्टर का प्लानी सो पंजाब से ही बिलॉंग करते हैं उन्होंने फस्टाइम जो कॉपर को हटाकर जो सारा मीडिया इस पे ट्राफिक को जितना भी ट्राफिक था इसको इस पे रहा था टार्नोबर करा था और इसी मीडिया को इसके थू मीडिया को ट्रांस्फर करा था so it is very secure system in fiber optic security बहुत अच्छी होती है speed बहुत अच्छी होती है और इसमें कोई नहीं current की कोई होती है only light guide करी जाती है जैसा कि दिखाया जा रहा है light को ही light guided medium होता है इसको जैसे आप चाहें बैसे उसी direction में आप उसको guide कर सकते हैं जैसे यहां पर दिखाया जा रहा है कि light को अलग अलग direction में guide किया जा रहा है जैसे कि यह टी आई यार्ट कर दो जाती है इसके बारे में बात कर देखाया है आप जैसे कि आप जिसका नाम ही तोल इंटरनर रिफ्लेक्शन जो लाइट है बो टकरा टकरा के रिफ्लेक्ट होती रहती है और उसको guide किया जाता है किस डायरेक्शन में light को जो है ले जाना है तो इसी कोई टोटल इंटरनर रिफ्लेक्शन बोला गया है लाइट और कोई ऐसी बेव जो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो कुछ ना कुछ इसमें रिफ्लेक्शन होती है थोड़ी सी बहुत बैंड हो जाती है तो जैसे इस पिक्चर में दिखाया जा रहा है कि एक लेजर को जैसे बैक्यून से बॉटर या कांच में ट्रेवल कर रही है तो यह थोड़ी सी बैंड हो जा रही है है तो इसी चीज का फाइदा जो है वह हमने फाइबड और अप्टिक्स में अठाया जिसे की हम टोटल इन्टरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं करेंagan को आसे हम फाइबर को गाइड कर वाते हैं और जहां जैसे cable TV network जो 1310 nanometer wavelength पे अपना काम करते हैं और कुछ ही comment जो है वो 1550 nanometer wavelength पे काम करते हैं So guys thanks for watching Please like, share, comment and subscribe my channel Thank you मेरी बाकी वीडियों का link मैं description में share कर दूँगा बहां से जाके जरूर उनको देखें जरूर Please like, share, comment, subscribe my channel